पूरे देश में 13 स्टंबर को नीट की परिक्षा आयोजित होंगी जिसके लिए हमिरपुर जिला में प्रशासन द्वारा तैयारियां पूर्ण कर ली गई हैं हमिरपुर जिला में नीट परिक्षा में करीब 6700 अभ्यार्थी हिस्सा लेंगे जिसके लिए हमिरपुर शहर सहित विभिन उपमंडलों में 16 परिक्षा किंद्र स्थापित के गए हैं जिसमें हमिरपुर शहर में 8 किंद्र स्थापित के गए हैं जो कि बड़्चर उपमंडल में 2, नादोन में 3, सुजानपुर में 1 तता बोरंज उपमंडल में 3 परिक्षा परिक्षा को उचित दिशा निर्देश दिये जा चुके हैं जिसमें सभी सेंटर प्रभारियों को परिक्षा से संबंदित उचित दिशा निर्देश दिये जा चुके हैं वहीं COVID-19 के चलते सभी परिक्षा केंद्रों को सेनिटाइस के अच्चा चुका है D.A.B. हमिरपूर्ट स्कूल के परधानाचारे एवम नीट सेंटर हेड विश्वास शर्मा ने बताय कि कॉबेट महमारी के चलते परिक्षा केंदरों की संख्या में गुरोतरी की गई है और चात्रों की परिक्षा केंदर में थर्मल स्कैनिंग की जाएगी उन्होंने बताय कि जिस चात्र का शारेरिक तापमार अधिक आता है तो उसके लिए अलग से आइसोलेशन रूम बनाए गया है विश्वार शर्मा ने बताय कि नीट परिक्षा दोपहर पाद दो से प्रालम होगी मगर अभ्यारतियों का सुबह 11 बचे से ही परिक्षा केंदरों में चरणबत तरीके से प्रिविश आरम हो जाएगा नीट के परिक्षा दोपहर दो बचे से शाम चार बचे तक आयोजित की जाएगी उन्होंने अभ्यारतियों से अपिल की है कि बे परिक्षा सेंटरों में आने से एडमिट कार्ड में बताएगे दिशा निर्देशों को पढ़ें और मुपर मास्क बानने के साथ चोशल डिस्टेंसिंग का खासा ख्याल रखें शर्मा ने चातरों के अभिबापकों को भी परिक्षा केंदरों के बाहर भीट ना करने का आवान किया है देखें due to the COVID-19 इस बार काफी सारे changes किये हैं NTA ने हमारी पहली और सबसे important कोशिश यही है कि safety of all the staff all the people who are deputed on duty and most importantly the children जो बहुत दूर दूर से बचे यहां exam देने आएंगे तो उनकी safety हमारा first priority है sanitize किया जा रहा है buildings को सभी centers को instructions दी गई है कि social distancing का पूरा ख्याल रखा जाए एक agency को इसकी duties दी गई है NTA के द्वारा सभी invigilators को meetings लेकर यह instruct किया गया है कि social distancing का खास ख्याल रखा जाए और अगर कोई candidate ऐसा आज आता है जिसका temperature high है या कुछ है उनकी लिए एक अलग isolation room हो हमारे कोशिश है कि बचों को best से best facility दी जाया और उनका exam अच्छे और conducive environment में possible हो पाए 16 centers हैं इस बार due to covid centers की संख्या बढ़ाई गई है और मैं thankful हूँ department of police जिन्होंने हमें सयोग किया सभी centers पर अपने police officers को depute किया we are thankful to the department of health medical officer जिन्होंने अपने सभी instruction कि दिये हैं अपने officers को कि वो इसके stand by रहेंगे in case of any emergency and we are thankful to the electricity department जिन्होंने हमें assure किया है कि uninterrupted supply रहेगी electricity की totality में इस बार करीब करीब साड़े 6,000 candidates appear हो रहे हैं कांगडा हमीरपूर दोनों है districts के और इस बार जो कोशिश यह है कि उनकी entry जो है वो staggered की गई है और कोई भी display बाहर नहीं है ताकि कोई भी crowd का situation ना हो parents को request किया गया है कि वो वहाँ पर बच्चे को drop करें और साथ ही साथ निकल जाएं sanitizing और masks जो हैं वो NTA के द्वार भी provide किये जा रहे हैं gloves etc to the staff and face shields सभी उनकी safety और security के लिए ये provide किये जा रहे हैं जी timing में इस बार जैसा मैंने कहा कि staggered entry है 11 बजे से बच्चों का arrival शुरू हो जाएगा उनके admit card पर ये उनको instructions दी गई है कि कुछ लोग 11, 11, 11, 13 इस तरह से batches में सभी लोग आएंगे और exam जो शुरू होगा वो दो बजे शुरू होगा और वापसी के time में भी जब वो यहां से exam के बाद निकलेंगे तब भी इसी तरह से उनको staggered dispatch उनका होगा जो यहां से exit है So this is important, सभी बच्चों ने अपने admit cards पर पढ़ लिया होगा और कोई भी अपने साथ material ऐसा जो examination prohibited है वो नहीं लेकर आएंगे Only in case of drinking water, a transparent bottle is allowed Pens भी उनको allowed नहीं हैं, सिरफ NTA प्रवाइड करेगा black ballpoint pens